लोकसभा चुनाव 2024 झारखंड के फॉर्मूले से UP में सीट बंटवारा क्यों चाह रही है कांग्रेस? नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news, मैं तुषार आपके साथ। देश के सबसे बड़े राज्य Uttar Pradesh में इंडिया गठबंधन का सीट बंटवारा फंसता नजर आ रहा है। कांग्रेस यहां झारखंड वाला फॉर्मूला लागू करना चाहती है, लेकिन सपा तैयार नहीं है। हालात यहां तक हो गए हैं कि कांग्रेस ने अब खुद ही 80 सीटों पर लड़ने की बात कह दी है। Uttar Pradesh से इंडिया गठबंधन में अभी तक Samajwadi Party, राष्ट्रीय लोकदल और कांग्रेस शामिल हैं। कांग्रेस की कोशिश इंडिया गठबंधन में मायावती की पार्टी बहुजन समाज पार्टी को भी शामिल करने की है। Uttar Pradesh में लोकसभा के सबसे अधिक 80 सीटें हैं। इंडिया गठबंधन में सीट बंटवारे की जिम्मेदारी कोऑर्डिनेशन कमेटी के पास है। कमेटी ने राज्य स्तर पर सीट विवाद सुलझाने का फैसला किया है। सपा से कमेटी में जावेद अली और कांग्रेस से केसी वेणुगोपाल इस कमेटी के सदस्य हैं। Uttar Pradesh में ये पहली बार है जब सपा और कांग्रेस एक साथ मिलकर लोकसभा चुनाव लड़ने की बात कह रहे हैं। 2017 में दोनों विधानसभा का चुनाव मिलकर लड़ चुके हैं। 2019 के चुनाव में कांग्रेस ने सीट बंटवारे को लेकर झारखंड में सहयोगी झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ समझौता किया था। इस समझौते के तहत लोकसभा चुनाव में कांग्रेस तो विधानसभा चुनाव में जेएमएम ने ज़्यादा सीटों पर लड़ने का फैसला किया था। 2019 के चुनाव में झारखंड के 14 में से 60 सीटों पर कांग्रेस ने उम्मीदवार उतारे, 4 सीटों पर जेएमएम लड़ी, जबकि बाबूलाल मरांडी की पार्टी जेवीएम के खाते में 2 सीटें गई। लालू यादव की पार्टी आरजेडी को भी समझौते के तहत एक सीट पर उम्मीदवार उतारने का मौका मिला। हालांकि गठबंधन भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले बुरी तरह हारी। 14 में से कांग्रेस जेएमएम को सिर्फ एक एक सीटों पर ही जीत मिली। विधानसभा चुनाव में सीट बंटवारे का यही समीकरण पलट गया। झारखंड की 81 में से 41 सीटों पर जेएमएम ने अपने उम्मीदवार उतारे, जबकि कांग्रेस के खाते में 31 सीटें गईं। गठबंधन के सहयोगी आरजेडी को भी 7 सीटें मिली। इस बार सीट बंटवारे का यह समझौता गठबंधन के लिए फायदेमंद साबित हुआ। 41 सीटों पर लड़ने वाली जेएमएम ने 29 सीटों पर जीत हासिल की, कांग्रेस को 18 और आरजेडी को एक सीट पर जीत मिली। झारखंड की तरह ही अब Uttar Pradesh में भी जो है कांग्रेस लोकसभा में सपा के से ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है, यानी कि झारखंड वाला फॉर्मूला वो Uttar Pradesh में ही अपनाना चाहती है। कांग्रेस यहाँ 80 में से 40 सीटों पर दावा ठोक रही है। पार्टी को सीटों को इंडिया गठबंधन के दलों में बांटने की बात कह रही है। कांग्रेस इसके पीछे 2009 के रिजल्ट का तर्क दे रही है। 2009 में कांग्रेस UP के 59 सीटों पर चुनाव लड़ी थी, जिसमें से 21 सीटों पर उसे जीत मिली थी। पार्टी अलीगढ़ समेत कई सीटों पर दूसरे नंबर पर भी रही थी। 2009 के बाद कांग्रेस ने UP में जीत के लिए कई प्रयोग किए, हालांकि पार्टी हर बार असफल रही। 2019 में कांग्रेस की पारंपरिक सीट अमेठी से पार्टी के तत्कालीन अध्यक्ष Rahul Gandhi को भी करारी हार का सामना करना पड़ा था। कांग्रेस की कोशिश सपा से वो सीटें झटकने की है, जिस पर पिछले चुनाव में मायावती पार्टी ने चुनाव लड़ा था। 2019 में बीएसपी ने 38 सीटों पर सपा से समझौते के तहत अपने उम्मीदवार उतारे थे। बीएसपी को 10 सीटों पर उस समय जीत भी मिल गई थी। लेकिन अब जिस तरीके से सपा और कांग्रेस के बीच Uttar Pradesh की सीटों के समीकरण को लेकर जंग जारी है, वो ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि Uttar Pradesh राजनीतिक मायने में और चुनावी मायने में कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आपको क्या लगता है, क्या यहाँ कांग्रेस और सपा के बीच में बात बनेगी या फिर Uttar Pradesh में दोनों ही अलग अलग चुनाव लड़ेंगे? नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और जुड़े रहें, देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।